प्रतिमा की पुजा करने से विरोधी शान्त होंगे, घर में लड़ाई जगडे नहीं होंगे, आपकी जिन्देगी से तनाप, टेंशन हमेशां के लिए दूर हो जाएगा, कौन सी है वो प्रतिमा भगवान श्रीप की जान लेते हैं पंडी जी से, पंडी जी बताएं जब भगवान ध्यान मुद्रा में बैठे होते हैं, भगवान सीव, और शरीप पर उनके भस्म लगी होती है, तो ऐसे भगवान सीव की ध्यान करने से, उपासला करने से, एक तो एंजाइटी और तनाव दूर होता है, दूसरी बात आध्यात्मिक उन्नती होती है, और तीसरी ब्यक्ति के सारे दोस दूर्गुण दूर हो जाते हैं। ब्यक्ति का माहौल होता है। हाथ में धनुस बाण लिये हुए, रत पर बैठे हुए, भगवान सिव की पूजा करने से ब्यक्ति को पापों से मुक्ति मिलती है। परिवार में सुख सांती रहती है और मान सम्मान बढ़ता है। जैमाबिन दिवासनी।